हर इंसान को कभी ना कभी दांत का दर्द ज़रूर होता है। अगर आपको भी टूथ सेंसिटिविटी की समस्या है, ठंडा या गर्म खाने में आपकी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है तो आप भी पेन किलर्स का उपयोग करते होंगे, लेकिन पेन किलर्स के बहुत सारे नुकसान होते हैं। एक बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि हमारे दांतों से कीड़े को बाहर निकालने में मदद करेगा और दांतों के दर्द से भी हमें आराम दिलाने वाला है। जब हम मुँह की सफाई नहीं रखते हैं तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण दांतों में दर्द होने लगता है, तो अमरूद के पत्ते उस दर्द को दूर करने में मदद कर सकते हैं। अमरूद के पत्तों में फ्लेवोनॉइड्स और एंटी इन्फ्लामेटरी तत्व होते हैं जो कि दांत के इन्फेक्शन को दूर करते हैं, जिससे कि हमें दर्द में राहत मिलती है। अमरूद के ताज़ा पत्ते ही इस्तेमाल करें। अगर आपके घर के आसपास अमरूद का पेड़ नहीं है, ताज़े पत्ते नहीं हैं, तो आप मार्केट में मिलने वाले अमरूद के पत्तों का पाउडर का भी उपयोग कर सकते हैं, पर बेस्ट होगा कि आप फ्रेश अमरूद के पत्तों का ही उपयोग करें। कोशिश करें आप लोग जब फ्रेश पत्ते लेना तो इन्हें अच्छे से साफ़ करें, क्योंकि इनके पत्तों में कभी-कभी बहुत ज़्यादा धूल, मिट्टी, गंदगी और मैल चिपका हुआ होता है। तो ऐसे में इन पत्तों को बहुत अच्छे से वॉश करें। यहाँ पर मैंने एक बोल रखा है, इसमें मैंने पानी भरा है और मैंने पाँच से सात अमरूद के पत्तों को इसमें अच्छी तरीके से डुबो डुबो कर मैंने धो रही हूँ, ताकि जितनी भी डर्ट है, गंदगी है, वो इसमें से बाहर निकल जाए। अमरूद के पत्तों की मदद से दांतों का दर्द दूर करने का एक और तरीका है, आप इन पत्तों को उबालिए और इसकी चाय बनाकर आप कुल्ला करिए, यानी कि गार्गल करिए, गरारा करिए। ऐसा करने से भी ये माउथ वॉश की तरह भी हम इसके पत्तों की चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके इस्तेमाल से हमारे दांतों के दर्द में हमें आराम मिलेगा। अमरूद के पत्तों में इस तरीके से पीली कलर की वेन्स होती हैं जिनका हमें यूज़ बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो इस तरीके से मैं सीजर की मदद से इसकी वेन्स को कट करते जा रही हूँ और रिमेनिंग जो पत्तियों का पार्ट है उसे हमें इस्तेमाल करना है। बड़ी आसानी से हम इसकी वेन्स को कट कर सकते हैं और अलग कर सकते हैं और जो पत्तियां हैं इनका हम उपयोग करने वाले हैं। अमरूद के पत्तों का ये जो उपचार मैं आपको बता रही हूँ, ना ही सिर्फ दांतों के दर्द के लिए बल्कि मुंह की छालों की समस्या के लिए भी बहुत कारगर है। अमरूद के पत्ते दांतों का दर्द दूर करने में काफ़ी ज़्यादा प्रभावी होते हैं। तो अगर आप इनके पत्तों का इस्तेमाल करेंगे ना तो आपको दोबारा कभी डेंटिस्ट के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने पाँच से सात अमरूद की पत्तियों का इस्तेमाल करा है और अब मैं इन्हें छोटे-छोटे पीसेस में कट करने वाली हूँ। वेन्स को मैंने रिमूव करा है पत्तों की और उसके बाद इस तरीके से मैं लीव्स को कट करती जा रही हूँ। आप लोग चाहें तो हाथों की मदद से भी पत्तियों को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ सकते हैं। तो कई बार ठंडा गर्म खाने की वजह से इन्फेक्शन हो जाता है हमारे मुंह में, बैक्टीरिया पनपने लग जाते हैं और अमरूद के पत्तों में दर्द निवारक गुण होते हैं जो कि हमारे दांतों में हो रहे दर्द को तुरंत ही कम करने में बहुत मददगार होते हैं। इनके पत्तों को धोकर अच्छी तरीके से पानी में उबालिए, इसकी चाय बनाइए और उस पानी से आपको गरारे करना है, कुल्ला करना है। तो चलिए हम अमरूद के पत्तों की चाय बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन रखा है, इसमें मैंने एक ग्लास करीब पानी लिया है और पानी मेरा हल्का सा गर्म हो गया है। उसके बाद मैंने इसमें अमरूद के पत्तों को ऐड करा है। ये देखिए, पत्तों को इसमें ऐड करा है और इसे अच्छी तरीके से अब आपको उबालना है।
बहुत अच्छे से इस चाय को आपको उबालना है और अच्छा टाइम देकर इसे उबालिए जब तक कि इस पानी का कलर चेंज नहीं हो जाता। डार्क येलोइश कलर की हमारी ये चाय बनना चाहिए। ये बताएगा कि हमारी चाय बनकर तैयार है। अमरूद ही नहीं, इसके पत्तियाँ भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। हम सभी को अमरूद खाना बहुत अच्छा लगता है। ठंड के दिनों में हम इस पर नमक लगाकर खाना पसंद करते हैं क्योंकि इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। अमरूद में कैल्शियम होता है जो कि हड्डियों के दर्द से हमें आराम दिलाता है। लेकिन अमरूद के अलावा, फल के अलावा इसकी पत्तियाँ भी गुणकारी होती हैं। ये देखिए, हमारे अमरूद की जो चाय हम बना रहे थे पत्तों की, ये बनकर लगभग तैयार हो चुके हैं। अच्छे से, अच्छी तरीके से उबल चुकी है, अच्छी गरम गरम है और इसे हमें अच्छे से पीना है। पीना है मतलब इससे आपको गरारे करना है, माउथ वॉश की तरह हमें इसे यूज़ करना है। मसूड़ों और दांतों के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं अमरूद की पत्तियाँ। मसूड़ों के दर्द से निजात पाना चाहते हैं तो अमरूद की पत्तियों को आप इस तरीके से उबालिए, छानिए और इससे आपको गरारे करना है। दिन में दो बार आप अमरूद के पत्तों से बनने वाली इस चाय से गरारे करिए, बहुत ही अच्छे से हमारे मसूड़ों को साफ़ करेगा, मसूड़ों को, गम्स को रिलीफ देने वाला है। तो ये देखिए हमारे अमरूद के पत्तों की ये जो चाय है ना, ये बनकर तैयार हो चुकी है। इससे गरारे करें, बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। बाज़ार में माउथ वॉश मिलते हैं तो जो कि बहुत ही ज़्यादा महंगे होते हैं, केमिकल से भरे हुए होते हैं, जो कि क्लेम करते हैं उनका यूज़ करने से हमारा दर्द जो है वो कम होगा। लेकिन अमरूद की पत्तियों की जो चाय है ये खुद ही एक माउथ वॉश है। इस वीडियो में मैं आपको दो स्टेप दिखा रही हूँ अलग अलग। यहाँ पर हमने एक बनाया है, अपने अमरूद के पत्तों की चाय बनाई है, जिससे हम अपने माउथ जिसे हम माउथ वॉश की तरह यूज़ करेंगे, गरारे करेंगे ताकि दर्द हमारा कम हो। और दूसरा, हम जहाँ पर हमें दांत में कीड़े लग गए हैं वहाँ पर हम पेस्ट बना रहे हैं। जो हमने अमरूद की पत्तियों को उबाला था, उबली हुई पत्तियों को मैंने ब्लेंडर में डाला है और उसका हम चिकना सा पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। ये एक बहुत ही अच्छे से सॉल्यूशन की तरह एक्ट करने वाला है। इसे हम जहाँ पर भी दांत में कीड़े लग गए हैं ना, वहाँ दांतों के बीच में दबा कर रखेंगे। चाहे तो किसी कॉटन पैड की मदद से आप इसे लगा सकते हैं या फिर हाथों की मदद से भी जो गाढ़ा गाढ़ा सा पल्प है ना, उसे अपने दांतों के बीच में दबा लीजिए और 10-15 मिनट तक लगा कर रखिए। दिन में दो बार आपको इसे कुल्ला करना है और दो बार आपको इसे अप्लाई करना है अपने दांतों के बीच में। केवल दो बार के इस्तेमाल से ही हमारे दांतों के दर्द में आराम मिलेगा। जहाँ पर दांत में कीड़े लगे हैं वो भी धीरे से बाहर निकल कर ख़त्म हो जाएंगे। तो ये देखिए मैंने कितने अच्छी तरीके से ये अमरूद के पत्तों की चाय बनाकर तैयार की है। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है, इसे यूज़ करना बहुत आसान है, रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे मिलते हैं, बिल्कुल नेचुरल होम रेमेडी है, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आप लोगों को मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।